कब्रिस्तान में तंत्र क्रिया करने वाला तांत्रिक एक गर्भवती महिला की जचकी कराकर उसका बच्चा अपने साथ ले जाता है। फिर गर्भनाल के जरिए उस महिला की आत्मा को काबू में करने की कोशिश कर रहा था। तुझे क्या लगता है तू मेरे चंगुल से इतनी आसानी से बच जाएगी? और झुमकी, तुझे यह सब कुछ कैसे पता चला? तांत्रिक की बात सुनकर झुमकी जोरों से हंसने लगी।
होगा तो तंत्र की क्रिया में माहिर तांत्रिक, मगर बरसों से कब्रिस्तान के पास मैं क्यों अकेली रह रही हूँ, ये कभी जानने की कोशिश नहीं की।
कहते हुए झुमकी भी Shakchunni में बदल गई। उसका भयानक रूप देख वो तांत्रिक और लड़का दोनों हैरान थे।
बरसों पहले किसी तांत्रिक ने मुझे लक्ष्मी की तरह तड़पाकर मारा था।
कहते हुए झुमकी अपनी कहानी सुनाने लगी। झुमकी अपने परिवार के साथ बहुत खुश थी। घर में उसके साथ ससुर और पति थे।
झुमरी बहुरिया, आज मैं बहुत खुश हूँ। तूने मुझे इतनी बड़ी खुशखबरी सुनाई है, मैं दादी बनने वाली हूँ। आज तो पूरे मोहल्ले में लड्डू बांटूंगी।
अरे मिठाई बांटने की इतनी भी क्या जल्दी है, कहीं तेरी खुशी को तेरी ही नजर ना लग जाए।
शुभ शुभ बोलो, मेरे घर नन्हा बालक आवे वालो है, ये तो मैं सबने बताऊंगी।
कहते हुए झुमकी की सास अपनी जेठानी के पास चली गई और उन्हें खुशखबरी सुनाई। मगर जेठानी के चेहरे के हाव भाव बदल रहे थे, क्योंकि जेठानी की बहू की शादी को छह साल हो गए पर वो मां नहीं बन पाई थी, जबकि झुमकी की शादी को अभी साल भर भी पूरा नहीं हुआ था और उसने खुशखबरी सुना दी थी। वो पूरी रात ऐसे ही तड़पते हुई बीती। सुबह होते होते उसने सारा दिन खुद को एक कमरे में बंद किया और कुछ सामग्री इकट्ठी करती रही। रात के दो बजते ही वो घर से निकलकर शमशान पहुंच गई।
मुझे अच्छी तरह पता है निर्मला तुम्हारे अपने दादी बनने की खुशखबरी सुनाने नहीं आई थी, बल्कि मारे को जलाने की खातिर आई थी। मगर मैंने भी थारी खुशियां को आग न लगा दी तो मारो नाम भी सकतो नहीं। थारी बहू अब शेख चुन्नी बनेगी और तू अपने पोते के लिए तरसेगी, समझी तू?
कहते हुए उसने हवन कुंड में ढेर सारा खून, नीम के पत्ते, मांस, मिर्च डाल दी। हवन कुंड की अग्नि तेजी से जल रही थी। निर्मला की जेठानी सत्तो किसी तांत्रिक से कम नहीं लग रही थी। काला घाघरा, काला ओढ़ना, काला तिलक, खुले बाल, आंखों में मोटा काजल। उसके भयानक रूप को देखकर शमशान के कुत्ते भी शांति से हवन कुंड के पास बैठे हुए थे। धीरे धीरे जब हवन कुंड शांत होने लगा तो उसके धुएं से एक आकृति का निर्माण हुआ।
क्यों बुलाया मुझे? तुझे पता नहीं, मैं यदि आती हूँ तो अपने साथ किसी न किसी को लेकर ही जाती हूँ।
कहते हुए उसने वही पास में बैठे हुए कुत्ते की तरफ देखा तो उसकी आंखों से निकली हुई रोशनी से उस कुत्ते के शरीर के टुकड़े हो गए। सामने बैठी सत्तो और वो आकृति दोनों उस कुत्ते के खून से सराबोर हो गई। सत्तो ने उसकी तरफ देखा तो वो सिहर गई। लंबे खुले बाल, उल्टे पैर, काली जुबान, लाल जीभ, लाल आंखें। यदि साधारण मनुष्य के सामने वो आ जाए तो इस वक्त हृदय गति रुकने से उसका निधन मुमकिन है। सत्तो ने खुद को संभाला और फिर बोली।
जा जाकर अपनी भूख शांत कर ले, मगर एक बार में नहीं, धीरे धीरे उसका खून चूसना और उसके शरीर पर अपना कब्जा कर लेना। जब तक बच्चे का जन्म न हो उसे तड़पा कर जिंदा रखना। उसकी निशानी ये ले, उसकी निशानी।
कहते हुए सत्तो ने हवन कुंड में झुमकी के कुछ बाल और कपड़े डाल दिए। उसकी निशानी के जरिए वो धुआं सीधा जाकर झुमकी के शरीर में समा गया। झुमकी वैसे ही कमजोर थी और ऊपर से गर्भवती। उसका शरीर उस साये की नकारात्मक ऊर्जा को संभालने के लिए कमजोर था। उस साये की मौजूदगी के कारण झुमकी के दिल की धड़कनें बढ़ने लगी। वो पसीने से तरबतर हो गई। नाक और कान से खून बह रहा था। ये देख उसका पति घबरा गया और तुरंत अपनी मां को बुला लाया। सास ने उसकी हालत देखी तो तुरंत गले और सिर पर पानी की पट्टी रखी और पैर में मिट्टी का लेप लगा दिया।
छोरे घबरा मत, वैसे इतनी गर्मी पड़ रही है और ऊपर से इतनी नाजुक अवस्था, कभी कभी ऐसा हो जाता है। जा तू आंगन में अपने बापू के पास सो जा, मैं इसके पास यहाँ पर हूँ।
अपनी मां के कहने पर झुमकी का पति वहां से चला तो गया, मगर वो सारी रात झुमकी के बारे में ही सोचता रहा। दूसरी तरफ झुमकी के पेट में पल रहा बच्चा बड़ा हो रहा था, मगर झुमकी का शरीर सूख रहा था।
ये झुमरी को क्या हो रहा है? ना तो ठीक से खावे पीवे है, ना ही हंसे बोले, चेहरा भी मुरझा गयो है।
तुम भी कैसी बातें कर रही हो? ये बदलाव तो इस अवस्था में हर औरत ने देखने पड़ते हैं। तू अपने बच्चे के टेम भूल गई के तन्ने सारी सारी रात नींद नहीं आती थी।
आपकी बात सही है, मगर ना तो अब वो दीवा बाती करे, ना ही भजन गावे, और तो और ठाकुर जी के कमरे की तरफ झाके भी ना है। ऐसी अवस्था में ठाकुर जी का नाम तो लुगाई लेवे है, कहीं कोई बात तो ना है।
और क्या बात होवेगी, तू जरा ज्यादा ही सोचने लाग रही है। कल पुजारी जी के कन्ने जा करके डोरा करने लाऊंगा, अभी रोटी गाल ले।
जैसे तैसे नौ महीने पूरे हो गए थे। झुमकी का शरीर दो दो आत्माओं के बोझ से शिथिल हो चुका था। जैसे ही उसकी प्रसव पीड़ा के बारे में सत्तो को पता चला, वो खुशी से नाचने लगी।
आज मेरा बदला पूरा हो जाएगा। झुमरी को हमेशा के लिए जाना होगा। अब वो बच्चे के लिए तरसेगी, शेख चुन्नी बन जाएगी वो।
रात का करीब एक बजा हुआ था। झुमकी दर्द से बेहाल थी। उसकी सांस वहीं पास में खड़ी उसे सांत्वना दे रही थी। झुमकी का दर्द बर्दाश्त के बाहर हो चुका था। बच्चे की रोने की आवाज सुन उसने राहत की सांस ली। तभी झुमकी के शरीर से धुएं के साथ ही झुमकी के प्राण निकल गए। उसकी आत्मा अपने बच्चे को एक नजर देख मुक्ति पाना चाह रही थी, मगर सत्तों की की गई क्रिया के कारण वो अपने बच्चे को नहीं देख पा रही थी।
ये नहीं हो सकता, मैं अपने बच्चे को देख क्यों नहीं पा रही हूँ? हे ईश्वर, मेरी मदद करो।
उसकी आत्मा शाक चुन्नी बन अपने बच्चे को एक बार देखना चाहती थी, मगर यदि वो किसी शाक चुन्नी की मदद करती तभी वो अपने बच्चे को देख पाती।
पिछले कई वर्षों से मैं अपनी मुक्ति के लिए भटक रही हूँ, मगर तूने मुझे खुद ही मुक्ति की राह दिखा दी। जब तू पहली बार इस बच्चे को छोड़कर आया था, तब इसके पास से तीन लोगों की रक्त की गंध आ रही थी। दो रक्त के गंध तो इसके माता पिता के थे और तीसरे रक्त का रहस्य जैसे ही मुझे पता चला तो मैं इंसान बनकर इसकी परवरिश करने लगी और बरसों से तेरे क्रिया किए जाने का इंतजार करने लगी। मुझे पता था वो समय जल्दी आएगा और देखो वो आ भी गया। आज लक्ष्मी को भी उसका बच्चा मिलेगा और एक बार फिर से मैं भी अपने बच्चे को देख पाऊंगी। आज एक साथ दो दो शाकचुन्नियों की मुक्ति होगी।
कहते हुए झुमकी उस पर वार करने के लिए आगे बढ़ी तो दूसरी तरफ झुमकी की सारी बातें सुनकर लक्ष्मी भी हैरान थी। उस तांत्रिक ने उसके साथ कितना बड़ा धोखा किया।
तूने एक माँ के सब्र का इम्तिहान लिया है, आज तुझे कोई नहीं बचा सकता, कोई भी नहीं।
लक्ष्मी का रौद्र रूप देखकर तांत्रिक खुद को संभालते हुए बोला, लक्ष्मी, तू मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती, क्योंकि मेरे पास तेरे बच्चे की गर्भनाल है और तुझे पता है कि एक बच्चे की गर्भनाल से उसका सर्वनाश किया जा सकता है। तू वहीं रुक जा और मुझे अपनी सारी शक्तियां दे दे, मैं अभी तेरे बच्चे को खत्म कर दूंगा। झुमके, तू कभी भी अपने बच्चे से नहीं मिल पाएगी। बेहतर यही होगा कि तुम दोनों मुझे अपनी शक्तियां दे दो।
वरना मैं अभी इस बच्चे को मार दूंगा। कहते हुए तांत्रिक ने गर्भनाल की राख को अपने हाथ में लिया और कुछ मंत्र पढ़ने लगा।
तुम मुझे जरिया बनाकर मेरी दोनों माओं की आत्मा को भटकने के लिए छोड़ना चाहते हो। जब मैं ही नहीं रहूंगा तो तुम किस तरह मेरी माँ को ब्लैकमेल करोगे?
कहते हुए उस बच्चे ने पास रखे हुए चाकू से अपना हाथ काट लिया। उसके खून की धार देखकर लक्ष्मी और झुमकी दोनों ही क्रोधित होकर उस तांत्रिक की तरफ बढ़ी और तांत्रिक को समझने तक का मौका नहीं दिया। झुमकी ने उसे उठाकर आसमान की तरफ फेंका और जैसे ही वो जमीन पर गिरा, लक्ष्मी ने अपने दांत उसकी गर्दन पर गड़ा दिए। तांत्रिक वहीं पर खत्म हो गया। उसे बच्चे के हाथ में से अभी भी खून बह रहा था। लक्ष्मी और झुमकी दोनों ने अपनी शक्तियों से उसके बहते हुए खून को रोका और उस रात वो दोनों मुक्त हो गए।